हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, कई बार जो है सरकारी भर्ती के लिए आप फॉर्म भरते हैं या फिर किसी प्रकार की मान लीजिए आपको इंस्टीट्यूट या फिर कॉलेज में एडमिशन लेना होता है, तो अगर आप बी सी ई बी सी, जो बिहार में आप सभी जानते हैं कि ओ बी सी को जो है दो कैटेगरी में बांटा गया है, बी सी ई बी सी जिसको कई बार जो है B C one B C two बोला जाता है, पिछड़ा वर्ग अत्यंत पिछड़ा वर्ग बोला जाता है, तो इस कैटेगरी से आते हैं तो कहीं ना कहीं आपसे जो है एन सी एल मांगा जाता है, जिसका फुल फॉर्म होता है नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट। अब ऐसे में आप में से काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं होता है कि हमें जो है एन सी एल बनवानी है तो हम कैसे फॉर्म को भर सकते हैं, एन सी एल बनवाने के लिए हमारे पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट होनी चाहिए और एक्चुअल में एन सी एल किसका बनता है। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे, क्योंकि इस वीडियो में हमने सभी जानकारी को कवर किया हुआ है। और एन सी एल की हम बात करें तो आप सभी जानते हैं कि ये जो है केवल बी सी बी सी बिहार की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें जो है उनका ही बनता है, दो ही कैटेगरी के जो लोग होते हैं उनका ही बनता है। और इसमें जो है दो लेवल होता है, एक लेवल होता है आपका राज्य स्तर का और दूसरा लेवल होता है सेंट्रल स्तर का। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि मान लीजिए आपको बिहार के अंदर ही किसी प्रकार की कोई भर्ती आई हुई है या फिर बिहार के अंदर ही आपको किसी कॉलेज इंस्टीट्यूट में एडमिशन लेना है और उसमें जो है बिहार से बना हुआ एन सी एल मांगा जा रहा है, तो उसको आप कैसे अप्लाई करेंगे। इसके बाद हम वीडियो लेकर आएंगे जिसमें आपको बताएंगे कि अगर आप सेंट्रल लेवल की कोई भर्ती के लिए फॉर्म भर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए रेलवे का हो गया या फिर कई सारे अलग अलग सेंट्रल लेवल की भर्ती आती है, या फिर सेंट्रल लेवल पर किसी इंस्टीट्यूट या, या फिर कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, वहाँ पे एन सी एल जो होता है आपका, यानी कि O B C N C L central level का मांगा जा रहा है, तो उसके लिए आप कैसे फॉर्म को भरेंगे, उसका जो है अलग प्रोसीजर होता है। तो बेसिकली एन सी एल किसका बनता है सबसे पहले समझिए। एन सी एल बनाने के लिए सबसे पहले कैटेगरी की बात करें तो आप बिहार से हैं तो बी सी बी सी से हैं तो अपना एन सी एल बनवाएंगे। एन सी एल के अंतर्गत उन कैंडिडेट को रखा जाता है जिनका पारिवारिक आय जो है आठ लाख रुपए से कम है। मान लीजिए आपके घर में जितने भी लोग हैं जो कि काम करते हैं, कमाते हैं, उन सभी का जो है आय इंक्लूड करके आठ लाख रुपए से कम है आपका पारिवारिक आय, तो आप अपना एन सी एल जो है बनवा सकते हैं, जिसमें आपको सरकार बेनिफिट देती है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं कि आपको जो है कैसे फॉर्म को भरना है और किस तरह से आपका जो है एन सी एल सर्टिफिकेट यहाँ पे इशू होगा।
बिहार से हैं और बिहार से ही एनसीएल आपको बनाना है तो आप इस वाले पोर्टल पे आएंगे जिसका लिंक हमने नीचे दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप इजीली यहाँ पे आ सकते हैं। ठीक है, आने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है सामान्य प्रशासन विभाग का एक बटन मिलेगा जिस पे आपको क्लिक करना होगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपको जो है नॉन क्रीमी लेयर यानी कि एनसीएल इसको शॉर्ट में बोला जाता है, तो बनाने का जो है लिंक आपको देखने को मिलता है, जो कि बिहार सरकार के अंतर्गत आप बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप बिहार से हैं और बिहार सरकार के अंतर्गत कोई भर्ती या फिर किसी प्रकार की इंस्टीट्यूट या फिर कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आप जो है बिहार सरकार के अंतर्गत ही अपना जो एनसीएल है उसको बनाएंगे। कई बार क्या होता है कि आप बिहार से हैं लेकिन केंद्र का जो भर्ती होता है या फिर इंस्टीट्यूट होता है उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए रेलवे का भर्ती आ गया, कोई केंद्रीय विद्यालय है जिसमें एडमिशन आपको लेना है, तो वहाँ अगर एनसीएल मांगा जाता है तो आपको जो है केंद्र का बनवाना पड़ता है, यानी कि केंद्र सरकार का बनवाना पड़ता है। तो सबसे पहले हम बिहार की बताए थे और केंद्र का आप कैसे बनाएंगे उसके रिगार्डिंग हम कहेंगे तो आप लोग अलग से वीडियो ला देंगे। ठीक है, तो बिहार से बनाना है तो इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखेंगे ना तो इसका जो है तीन स्तर होता है, अंचल स्तर, अनुमंडल स्तर, जिला स्तर। तो सबसे पहले अंचल स्तर का ही बनता है और अंचल स्तर का ही हर जगह डिमांड की जाती है, ठीक है। आप चाहें तो मान लीजिए अनुमंडल स्तर का आपका लग रहा है तो अंचल का बनाएंगे, उसके बाद अनुमंडल का बताएंगे बनाएंगे, फिर अनुमंडल का बना लेंगे तो जिला स्तर का भी आप चाहें तो बना सकते हैं। तो आपके ऊपर निर्भर करता है कि आपका जो भी एनसीएल है वो कहाँ से रिक्वायर्ड किया जा रहा है। अगर उसमें कुछ मेंशन नहीं है तो अंचल का ही लगेगा, लेकिन मेंशन है कि नहीं अनुमंडल से बनना चाहिए तो अनुमंडल से भी बनवा सकते हैं। तो यहाँ पे अंचल स्तर के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इसका फॉर्म खुल जाएगा, जिसमें देख सकते हैं कि आप पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग से आते हैं तो ही आपका एनसीएल बनता है। आप एस सी एस टी आते हैं तो आप जाति बनवा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो ये जो है बिहार सरकार के अंतर्गत हम बनवा रहे हैं, आप चाहें तो केंद्र सरकार के अंतर्गत भी बना सकते हैं, जिसका लिंक मैंने आपको यहाँ पे दिखाया कि आपको लिंक ईजिली यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। अब यहाँ पे फॉर्म को भरने से पहले सबसे पहले बताएंगे कि क्या आपका पहले से प्रमाण पत्र निर्गत है, तो आप यहाँ पे यस करेंगे, ठीक है, तो उसकी जानकारी आपको देना पड़ेगा। लेकिन नहीं है तो आप यहाँ पे नो कर दीजिएगा कि नहीं मेरा बना नहीं है। फिर यहाँ पे अपना जो है जेंडर बताएंगे कि आप पुरुष हैं कि स्त्री हैं या फिर तृतीय लिंग है, कोई भी आपका जेंडर है बता सकते हैं। यहाँ पे कोई अभिवादन आप देना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए मिस्टर, मी, मिस, अभिवादन नहीं भी देना चाहते हैं तो छोड़ भी सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एप्लीकेंट का जो है नेम आपको लिखना है, जैसे कि मान लीजिए आपका नाम है राम कुमार, ठीक है। तो इस तरह से राम कुमार लिखेंगे ना तो यहाँ पे हिंदी में जो है ऑटोमेटिकली यहाँ पे टाइप हो जाता है, लेकिन कई बार क्या होता है कुछ गलत यहाँ पे टाइप हो जाता है, ठीक है। तो उसको आप अपने हिसाब से जो भी आपके पास सुविधा है हिंदी में टाइप करने की, उसके माध्यम से आप इसको सुधार कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका जो है जन्म तिथि यहाँ पे पूछा जा रहा है, डेट ऑफ बर्थ, कैलेंडर के माध्यम से जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उसका सिलेक्शन आप यहाँ पे करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आधार संख्या मांगा जा रहा है। अगर मान लीजिए आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर नहीं देंगे, लेकिन लिंक है तो आप यहाँ पे दीजिएगा तो क्या होगा कि उस पर ओटीपी जाएगा, ओटीपी के माध्यम से आपका वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। तो नहीं है तो इसको छोड़ सकते हैं, वैकल्पिक है, ऐसा नहीं है कि भरना ही है। फिर यहाँ पे अपना जो है आवासीय पता बताएंगे कि जो भी आपका रेसिडेंटल एड्रेस है, जैसे कि सबसे पहले परमानेंट बताएंगे कि आपका जो है स्टेट कहाँ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ अपना जिला सिलेक्शन करेंगे, अनुमंडल का सिलेक्शन करेंगे, फिर यहाँ पे प्रखंड बताएंगे और अपना जो है ग्राम विलेज से आते हैं तो उसकी जानकारी बताएंगे। फिर यहाँ पे अपना वार्ड नंबर लिखेंगे, यहाँ पे जो आपका पुलिस स्टेशन पड़ता है उसकी जानकारी आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ पे पोस्ट ऑफिस लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपके पास कोई होल्डिंग नंबर, हाउसिंग नंबर है तो दे सकते हैं, नहीं है तो छोड़ सकते हैं। यहाँ पे सर्कल नंबर आपके पास है तो दे सकते हैं, नहीं है तो छोड़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पूछेगा कि स्थानीय निकाय का प्रकार क्या है, कि आप ग्राम पंचायत से आते हैं, नगर निगम से आते हैं, नगर परिषद से आते हैं या फिर नगर पंचायत से आते हैं। तो जहाँ से भी आते हैं उसका सिलेक्शन करेंगे, तो उसके बाद अपना पिन कोड लिखेंगे और उसके बाद अपना जो है पंचायत का सिलेक्शन करेंगे। अब यहाँ पे हमने जो है आपको बताया कि अपना जो है परमानेंट एड्रेस यहाँ पे फिल करना है। अब मान लीजिए आपका जो टेम्प्रोरी एड्रेस होता है, यानी कि अस्थायी पता होता है, वर्तमान पता होता है, वो सेम है तो यहाँ पे टिक कर सकते हैं। लेकिन कई बार क्या होता है किसी का जो परमानेंट एड्रेस होता है वो अलग होता है और वर्तमान में कहीं रह रहा होता है तो उसकी जानकारी यहाँ पे मैनुअली आपको फिर से दोबारा फिल करना होगा। लेकिन सेम टू सेम है तो आप यहाँ पे ऊपर जैसे पर क्लिक करेंगे तो सेम टू सेम हो जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। अलग अलग है तो अलग अलग आप यहाँ पे भर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे अपना जो है रिलीजन बताना है कि आप जो है कौन से रिलीजन से आते हैं। फिर यहाँ पे अपना पिन कोड बताएंगे। यहाँ पे अपना जो है कैटेगरी बताना होता है कि आप जो है किस कैटेगरी से आते हैं। दो ही कैटेगरी आपको देखने को मिलेगा, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची वन, जिसको देख सकते हैं कि बी सी वन बोला जाता है, ई बी सी भी बोला जाता है, ठीक है। और यहाँ पे पिछड़ा वर्ग जिसको बी सी टू या फिर यूँ कह लें कि इसको जो है बी सी भी बोला जाता है। तो जो भी आपका कैटेगरी है उसका सिलेक्शन करेंगे, उसको उसके अंतर्गत ही आपका जाति का जो है पूरा यहाँ पे लिस्ट खुलेगा, जिसमें आपका जो भी जाति है उसका सिलेक्शन आपको करना होगा। इस तरह से मान लीजिए आप पिछड़ा वर्ग से आते हैं तो उसमें भी आपका पूरा जो है जाति का लिस्ट खुलेगा, जिसकी जानकारी आप यहाँ पे जरूर चेक करेंगे कि आप जो है किस जाति से आते हैं और कौन से वर्ग से आते हैं, तो आप यहाँ पे अपना जानकारी सिलेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो भी जाति से आते हैं उसका यहाँ पे जानकारी आप जरूर सर्च करेंगे कि करके देख लेंगे, पूरा यहाँ पे लिस्ट ही दिया गया है, तो जो भी आपका है उसका सिलेक्शन करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ऑटोमेटिकली जो है क्रमांक यहाँ पे ले लिया जाता है, जिसको आपको भरना नहीं होता है। अगर आपका कोई सब जाति होगा तो आप यहाँ पे सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा, सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं है तो छोड़ देंगे, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसमें भी आपको कुछ नहीं भरना है, इसको भी छोड़ देना है। अब यहाँ पे अपना जो पेशा है वो बताना है कि आखिर आप करते क्या हैं, ठीक है। छात्र हैं, सरकारी सेवा में काम कर रहे हैं, निजी सेवा में है, व्यापार है, किसान है, गृहिणी है, फिर अन्य है। तो जो भी आपका कंडीशन होगा आप बता सकते हैं। मान लीजिए आप स्टूडेंट हैं, पढ़ाई करते हैं तो जानकारी दे सकते हैं, तो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर यहाँ पे फादर का नेम लिखना है, ऑटोमेटिकली यहाँ पे फादर का नेम जो है हिंदी में कन्वर्ट हो जाता है। फिर यहाँ पे अगर महिला है तो हस्बैंड का नेम यहाँ पे लिखेंगे तो उनका भी हस्बैंड का नाम यहाँ पे हिंदी में ऑटोमेटिकली ट्रांसलेट हो जाएगा। यहाँ पे मदर का नाम आपको देना है और यहाँ पे हिंदी में ऑटोमेटिकली हो जाएगा। फिर यहाँ पे एक जो है मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी देना है, दोनों देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जब भी आपका सर्टिफिकेट इशू होगा तो इस मेल आईडी पे सेंड कर दिया जाएगा और मैसेज भी आपको मोबाइल पे भेज दिया जाएगा, तो इसको दे दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो भी आपके अभिभावक, पिता, पति की स्थिति है उसकी जानकारी भरना है। देखिए महिला कोई फॉर्म को भर रही है तो अपने जो है पति की जानकारी देगी, और कोई मान लीजिए अभिभावक अपने फॉर्म को भर रहा है, ठीक है, तो अपने पिता का यहाँ पे जानकारी देगा। तो मान लीजिए आपके पिता क्या करते हैं, मान लीजिए किसी प्रकार की कोई उनके पास संवैधानिक पद है तो उसकी जानकारी पे यहाँ पे भर सकते हैं कि पिता माता क्या करती हैं, पिता क्या करते हैं, फिर पति क्या करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पिता का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे माता का ऑप्शन दिया गया है, तो जो भी जानकारी भरेंगे तो उनके लिए कलम यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे पति का भी कलम दिया गया है। तो कोई संवैधानिक पद है तो बता सकते हैं। फिर यहाँ पे पद का नाम क्या है वो भी बता सकते हैं। सरकारी सेवा केंद्र राज्य कहाँ वो काम करते हैं उसकी जानकारी बताएंगे। फिर यहाँ पे पद नाम बताएंगे, वेतन कितना उनका है, नियुक्ति की तिथि क्या है, अगर मान लीजिए कोई सरकारी सेवा में है तो बताएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे
नीचे आएंगे तो ख में देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय सेवा में कोई नियोजित है, जैसे कि मान लीजिए यूनिसेफ हो गया, यूएन हो गया या फिर डब्ल्यू एच ओ हो गया, उसमें अगर कोई काम करता है, नियोजित है, तो उसकी जानकारी आप यहाँ पे भरेंगे। जैसे कि मान लीजिए कौन से संगठन का नाम क्या है, ठीक है, पद नाम क्या है, सेवा का नाम क्या है, जैसे कि यहाँ पे पिता पति और यहाँ पे पति का दिया गया है, ठीक है, माता पिता और यहाँ पे पति का दिया गया है, तो इस तरह जानकारी भरेंगे। नहीं है तो इसको भी छोड़ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि निजी क्षेत्र में आप नियोजन के लिए जानकारी यहाँ पे दे सकते हैं कि निजी क्षेत्र में आप कहीं काम करते हैं, किसी संगठन या फर्म में काम करते हैं तो उसकी नाम भर सकते हैं, कौन से पोस्ट पे काम करते हैं, नियुक्ति की तिथि क्या है, ठीक है। और यहाँ पे उसके बाद मान लीजिए आप आर्म्स फोर्स में काम करते हैं, मिलिट्री में काम करते हैं आपके माता पिता, ठीक है, तो उसकी जानकारी आप यहाँ पे दे सकते हैं कि वो कौन से पोस्ट पे काम कर रहे हैं, वेतन कितना है, तो इसकी जानकारी यहाँ पे भरेंगे, ठीक है। तीनों अलग अलग कलम दिया गया है माता पिता और पति के लिए। फिर यहाँ पे मान लीजिए अगर वो आपके माता पिता या फिर पति व्यवसाय करते हैं तो उसकी जानकारी बता सकते हैं कि पेशा क्या करते हैं, संपत्ति का जो विवरण है वो आपको पिता माता आवश्यक बच्चों के नाम यहाँ पे आपको देना होगा, ठीक है, जो यहाँ पे आपको भरना होगा। बाकी यहाँ पे उनका पता, क्षेत्रफल, एकड़ वगैरह वगैरह यहाँ पे बताएंगे। बाकी यहाँ पे देख सकते हैं कि सिंचित ज़मीन का प्रतिशत भी आप बता सकते हैं कि आपके पास कितना जो है सिंचित ज़मीन है, उसकी जानकारी आपके पास है तो यहाँ पे भरेंगे, ठीक है। कुल सिंचित ज़मीन और सिंचित ज़मीन एकड़ में आप यहाँ पे या फिर डिसमिल में बता सकते हैं, यहाँ पे जानकारी दिया गया है तो जानकारी आपको भरना होगा। अगर यहाँ पे मान लीजिए प्लोटेंशन आपके पास है तो उसका फसल, फल, पता, क्षेत्रफल आप यहाँ पे बताएंगे, ठीक है। इस तरह से अलग अलग जो है जानकारी यहाँ पे मांगी जाती है। प्रति ज़मीन आपके पास है, भवन शहरी क्षेत्र के लिए है तो आप यहाँ पे भर सकते हैं। संपत्ति का स्थान हो गया, संपत्ति का डिटेल्स हो गया। नौकरी से कोई आया है तो आप यहाँ पे बता सकते हैं कि आपका नौकरी से आया है, व्यवसाय से आया है और पेंशन से आया है, ठीक है, और कृषि से आया है। तो यहाँ पे क्या होगा, देखिए हम आपको बता दें कि ये जो है कलम भरना आपको ज़रूरी है। जैसे कि मान लीजिए किसी प्रकार का आय आप दे रहे हैं, जैसे कि आय प्रमाण पत्र अपना बनाए हुए हैं, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इसमें जो है तीनों डॉक्यूमेंट लगता है, आय, जाति, निवास। तो जो भी आय प्रमाण पत्र बनवाए हुए हैं उसमें जो भी आपका आय मेंशन है, जिसमें अपने व्यवसाय से कितना आय दर्शाया हुआ है, या फिर पेंशन से आय कितना दर्शाया हुआ है, नौकरी से आय कितना दर्शाया हुआ है, या फिर कृषि से, या फिर मतलब कृषि से आय कितना दर्शाया हुआ है, उसकी जानकारी यहाँ पे भरना होगा। जैसे कि आपको हम दिखाते हैं, देखिए मेरे पास जो है आय प्रमाण पत्र है, जिसमें देखेंगे व्यवसाय से हमने जो है इतना आय दिखाया हुआ है, अन्य स्रोत से हमने इतना आय दिखाया हुआ है, ठीक है। हमारे घर में कृषि से और सरकारी सेवा से आय नहीं है, तो उसी जानकारी को हम यहाँ पे फिल आउट करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपको जो है जानकारी को फिल कर देना है। तो जैसे कि मान लीजिए व्यवसाय से आय है तो उसकी जानकारी आप यहाँ पे भरेंगे कितना आपका आय है। फिर यहाँ पे कृषि से नहीं है तो जीरो कर देंगे, सरकारी से नहीं है तो जीरो कर देंगे, और पेंशन से भी नहीं है तो जीरो कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका जो है वार्षिक आय यहाँ पे आ जाएगा। बाकी आप यहाँ पे अगर अन्य से भी कमाते हैं तो आप यहीं पे कहीं जोड़ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे यहीं पे आप व्यवसाय की आय में जोड़ सकते हैं कि आपका जो है कितना आय है, तो टोटल आपका आय अपने आय प्रमाण पत्र के हिसाब से यहाँ पे देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि क्या आप कर भुगतान करते हैं, अगर करते हैं तो हाँ करेंगे, नहीं करते हैं तो नो करेंगे। क्या संपत्ति कर के अंतर्गत, अगर हाँ तो यहाँ पे जानकारी भरेंगे, नहीं है तो इसको भी छोड़ सकते हैं। तो यही जो है कलम यहाँ पे मैंडेटरी होता है आपको भरना पड़ता है, ठीक है। बाकी अगर मान लीजिए आपके पास किसी प्रकार की कोई माता पिता के पास नौकरी नहीं है या फिर इस प्रकार के कोई भी उनके पास जानकारी नहीं है तो आप इसको छोड़ सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। लेकिन है तो ज़रूर भरिएगा कि कौन से पद पे काम कर रहे हैं, कहाँ काम कर रहे हैं, क्या वार्षिका है, वो यहाँ पे बताएंगे, ठीक है। नहीं है तो छोड़ेंगे, बस यही कलम को आपको भरना है। उसके बाद नीचे आना है तो यहाँ पे देखिए कुछ जो है आपको यहाँ पे जानकारी देना होता है डॉक्यूमेंट के रूप में, जैसे कि सबसे पहले आवेदक का जो है स्वयं शपथ पत्र आपको देना होता है, कहाँ से डाउनलोड करेंगे अभी आपको हम बताएंगे। फिर यहाँ पे अपना जो है आवास प्रमाण पत्र देना होता है, जाति देना होता है, आय प्रमाण पत्र देना होता है। आवास प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र एक साल के अंदर का बना होना चाहिए। जाति हालांकि कितना भी पुरान होगा, जो कि डिजिटल होना चाहिए, तो आप लगा सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद सिंचित जमीन का जो है प्रतिशत आपको देना होगा बिहार सरकार के सीलिंग कानून के कानून के अंतर्गत। तो अगर आपने सिंचित जमीन की जानकारी यहाँ पे दिया हुआ है तो उसका जो है डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे जरूर लगाएंगे कितना परसेंट है। तो जो भी आप डॉक्यूमेंट दे रहे हैं उसका यहाँ पे सिलेक्शन करेंगे। जैसे कि मान लीजिए हम हमारे पास चार ही डॉक्यूमेंट है, ठीक है, तो इसका हम सिलेक्शन करेंगे। अगर आपके पास सिंचित जमीन का भी डॉक्यूमेंट है तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं, इसको भी टिक कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पे जो है कैप्चा आपको मिलेगा, कैप्चा को फिल करेंगे, प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे। देखिए जैसे ही प्रोसीड के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपने जो भी जानकारी फिल आउट किया हुआ है वो सभी जानकारी जो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जिसे ऊपर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। और पूरी जानकारी चेक करने के बाद ही आपको आगे बढ़ना है। किसी प्रकार की कोई भी मिस्टेक है तो आप यहाँ पे अभी आपके पास ऑप्शन है एडिट के बटन पर क्लिक करके उसको एडिट कर सकते हैं। लेकिन आपको लगता है कि नहीं सभी जानकारी हमने सही दिया हुआ है तो आपको क्या करना है, अटैच एनेक्सचर के बटन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। सबसे पहले आवेदक का जो स्वयं शपथ पत्र है आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा, जिसमें देखेंगे तो यही आपको ऑप्शन मिलेगा। तो ये जो है पीडीएफ ही में, जेपीजी में किसी भी अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आवेदक का जो स्वयं शपथ पत्र है कहाँ से आपको मिलेगा, तो इसके लिए आपको जो है easy to net dot com पे आना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है एन सी एल, ठीक है, इतना ही सर्च करना है। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो आपको जो है एन सी एल की जानकारी यहाँ पे देखने को मिलेगा कि Bihar OBC NCL प्रमाण पत्र कैसे अप्लाई करें। तो इस पर आप क्लिक करेंगे, हालांकि लिंक हमने नीचे दे दिया हुआ है जिसके माध्यम से आप क्लिक करके आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे अप्लाई करने का भी लिंक मिल जाएगा, सर्टिफिकेट डाउनलोड करने का, एप्लीकेशन का जो स्टेटस है चेक करने का लिंक मिल जाएगा। और यहीं पे देखेंगे तो आवेदक का जो स्वयं प्रमाण पत्र डाउनलोड करने का लिंक मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है कुछ इस तरह से फॉर्म डाउनलोड होगा, ठीक है, जिस फॉर्म में अपना जानकारी भरना होगा कि आपका नाम क्या है, किनके पुत्र पुत्रियां हैं, या फिर गांव, शहर, पोस्ट ऑफिस, थाना, प्रखंड, अनुमंडल, जिला, राज्य क्या है, ठीक है, और अपना जाति का नाम लिखेंगे। फिर यहाँ पे नीचे आएंगे तो मेरे माता पिता की वेतन से वार्षिक आय अगर है तो यहाँ पे देंगे, नहीं है तो इसको जीरो कर देंगे, ठीक है, है तो दीजिएगा, नहीं है तो जीरो कर देंगे। फिर यहाँ पे मेरे माता पिता की अन्य स्रोत से बिजनेस प्रोफेशनल सहित कुल वार्षिक आय जो कि आपकी आय प्रमाण पत्र में मेंशन है उसके हिसाब से आपको लिख देना है कि कितना है, ठीक है। मान लीजिए आपका पचासी हज़ार है, ठीक है, तो यहाँ पे पचासी हज़ार लिख देंगे। इस तरह से जानकारी को भरेंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे आने के बाद यहाँ पे अपना जो है सिग्नेचर देंगे कि हम जो भी जानकारी दे रहे हैं वो जानकारी सही दे रहे हैं। फिर यहाँ पे स्थान स्थान और दिनांक लिखेंगे और इसको जो है स्कैन कर लेंगे, ठीक है। स्कैन करने के बाद क्या करना है कि आपको सबसे पहले यहाँ पे चूज फाइल पर क्लिक करके इसको यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी आपका डॉक्यूमेंट है जहाँ भी आपने रखा होगा वहाँ से इसको सबसे पहले आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि कहाँ है। देखिए यहाँ पे है, तो इस तरह से सर्टिफिकेट को अपलोड करेंगे। फिर यहाँ पे अपना जो है रेसिडेंस सर्टिफिकेट जो कि एक साल के अंदर का बना होना चाहिए, तो इसका सिलेक्शन करेंगे तो निवास यहाँ पे आपको अपलोड करना है, निवास को भी यहाँ से अपलोड कर देंगे। फिर यहाँ पे अपना जो है इनकम सर्टिफिकेट जो कि एक साल के अंदर का ही बना होना चाहिए, इसको भी यहाँ से अपलोड कर देंगे, ठीक है। उसके बाद आपका जो भी कास्ट सर्टिफिकेट है जो कि आपने बी सी बी सी के लिए बनवाया हुआ है अंचल स्तर से, उसको यहाँ पे अपलोड करना है, यानी कि जाति प्रमाण पत्र, ठीक है। तो इसको अपलोड करेंगे। फिर यहाँ पे अन्य कोई दस्तावेज जैसे कि मान लीजिए आपके पास मनरेगा जॉब कार्ड है, पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, ड्राइविंग लाइसेंस है, पासपोर्ट है, वोटर आईडी कार्ड है, तो उसकी जानकारी आप यहाँ पर सिलेक्ट करके और उसको भी अपलोड यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। तो चूज फाइल के बटन पर क्लिक करके उसको भी अपलोड कर देंगे। तो इस तरह से जो है डॉक्यूमेंट आपको सिलेक्ट करना है और उसके बाद सेव एग्नेचर के बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका जो है पूरा जानकारी यहाँ पे प्रीव्यू करके दिखाया जाएगा कि आपने क्या क्या जानकारी को फिल आउट किया हुआ है और आपने जो भी डॉक्यूमेंट को अपलोड किया हुआ है यहाँ से व्यू करके जरूर चेक कर लेना कि आपने जो डॉक्यूमेंट दिया हुआ है डॉक्यूमेंट सही है कि नहीं है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे कि आपको लगता है कि सभी जानकारी सही है तो आपको सबमिट करना है, लेकिन लगता है कि अभी भी किसी प्रकार की हमारा गलती हो गया है तो आप यहाँ पे कैंसिल करके दोबारा फॉर्म को भर सकते हैं। तो मेरा जानकारी सही है तो हम यहाँ पे सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका एप्लीकेशन जो है सबमिट हो जाएगा और आपको जो एक रिसीविंग दे दिया जाएगा जो कि देखने में कुछ इस तरह से होगा। जो आपका एनसीएल सर्टिफिकेट बनाने का डेट होता है ज़्यादा ज़्यादा जो है इक्कीस दिन के अंदर आपका बनता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। इक्कीस दिन के अंदर जो है आपका बनता है और कब आपको बना कर दिया जाएगा यहाँ पे उसका डेट भी मेंशन कर दिया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे अपना जानकारी को चेक आउट करेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं कि आवेदन संख्या भी आपको देखने को मिलता है, जिससे आप अपने समय समय पर एप्लीकेशन का जो स्टेटस है उसको चेक कर सकते हैं। एप्लीकेशन का जो स्टेटस है कैसे चेक कर सकते हैं, चलिए आपको बताते हैं। कभी भी आप अपने एप्लीकेशन का जो स्टेटस है चेक करना चाहते हैं तो आपको यहीं पर आना होगा और यहाँ पे देख सकते हैं कि आवेदन की स्थिति देखे का बटन मिलेगा जिस पर आपको क्लिक करना होगा। और यहाँ पे आप अपने जो एप्लीकेशन नंबर है उसको डालकर और आपने जो भी डेट को अप्लाई किया हुआ है उसको यहाँ पे डालकर देख सकते हैं कि यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर को डालेंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे एप्लीकेशन का जो सबमिशन डेट देना चाहते हैं या फिर डिलीवरी डेट देना चाहते हैं उसकी जानकारी यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। तो जो भी सिलेक्ट करेंगे उसका डेट देना होगा कि आपने जो है कब फॉर्म को अप्लाई किया हुआ है या फिर आपका डिलीवरी डेट क्या है, जो भी सिलेक्ट करेंगे उसकी जानकारी भरेंगे, कैप्चा को फिल करके सबमिट करेंगे। तो यहाँ पे यस करना होगा। उसके बाद कैंडिडेट का जो है नेम, माता पिता का नेम डालकर आपको अपना एप्लीकेशन का जो स्टेटस है चेक करना होगा। अगर आपका एप्लीकेशन में डिलीवरी दिखा रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका सर्टिफिकेट यहाँ पे जनरेट हो गया है। सर्टिफिकेट जनरेट हो जाने के बाद वहाँ से भी,
वहीं से भी डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो बाद में आकर यहाँ पे सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के बटन पर क्लिक करके अपना जो भी एप्लीकेशन नंबर है या फिर यहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर और कैंडिडेट का नेम कैप्चा को फिल करके डाउनलोड सर्टिफिकेट के बटन पर क्लिक करके अपना जो सर्टिफिकेट है यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही आपका सर्टिफिकेट जनरेट हो जाता है तो इस तरह से डाउनलोड कर लेंगे तो आपका जो है प्रमाण पत्र संख्या यहाँ पे देखने को मिल जाएगा और बाकी आपका जो है पूरी जानकारी यहाँ पे लिखा रहेगा जिसको मैंने इरेज कर रखा हुआ है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी आपके राजस्व अधिकारी होंगे उनका जो है डिजिटल यहाँ पर सिग्नेचर देखने को मिलेगा और इस तरह से आपका जो है सर्टिफिकेट बनकर तैयार हो जाएगा। इस तरह से सर्टिफिकेट को बनवा सकते हैं। कई बार क्या होता है कि हमें जो है तत्काल में सर्टिफिकेट प्राप्त करना होता है, तो आपको करना क्या है, जैसे ही आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिल हो जाता है और आपको जो रिसीविंग मिलता है उस रिसीविंग को प्रिंट आउट करना है। साथ ही साथ आपने जो भी डॉक्यूमेंट लगाया हुआ है जैसे कि जाति, आय, निवास और अपना शपथ पत्र और आधार कार्ड, उसका जो है फोटो कॉपी लगाना है। और आपके जो भी आरटीपीएस काउंटर है, जहाँ भी आपका ब्लॉक पड़ता है, जिस भी ब्लॉक के लिए आपने अप्लाई किया हुआ है उस आरटीपीएस काउंटर पे जाएंगे और वहाँ से इसका जो एक प्रिंट आउट निकलवाएंगे, एक दिन के बाद निकलता है, ठीक है। तो प्रिंट आउट निकालने के बाद क्या करेंगे, उस प्रिंट आउट को लेकर अपने हल्का जो राजस्व कर्मचारी होते हैं वहाँ पे आपको जाना है और वहाँ पे जाकर उनसे सिग्नेचर करवानी होगी। वो सिग्नेचर करेंगे और तुरंत आरटीपीएस काउंटर पर लाकर आप उसको जमा कर देंगे तो आपका जो एप्लीकेशन है ना एक से दो दिन में आपका अप्रूव हो जाएगा, बन जाएगा तत्काल में। नहीं तो इक्कीस दिन का आपको वेट करना होगा और इसमें चांस रहता है कि आपका जो है रिजेक्ट भी हो सकता है। लेकिन अगर आप इस प्रोसेस को फॉलो कर देंगे तो दो से तीन दिन में आपका सर्टिफिकेट भी बन जाएगा और साथ ही साथ आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट भी नहीं होगा।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है सभी जानकारी आपको क्लियर करके बता दिया कि बिहार के अंतर्गत अपना एनसीएल सर्टिफिकेट अप्लाई करना चाहते हैं तो किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं, किस तरह से आप इसको दो दिन में ही अप्रूव करवा सकते हैं, साथ ही साथ सर्टिफिकेट को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, एप्लीकेशन का जो स्टेटस है वो कैसे चेक कर सकते हैं, सभी जानकारी हमने इस वीडियो में कवर किया हुआ है। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार की कोई भी सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, जहाँ तक मेरी नॉलेज होगी आपको बताने की कोशिश की जाएगी।